तो आप हमसे आज लिखवा लीजिए, हाजीपुर Loksabha कभी भी कभी भी हाजीपुर Loksabha सीट पर चिराग नहीं लड़ेंगे, ना उनकी पार्टी लड़ेगी, ये बीजेपी का फैसला है। चिराग पासवान के साथ बिहार के 6% पासवान कहिए, दुसाद कहिए, वो वोटर जुड़े हुए हैं। बीजेपी उस लेगेसी को खत्म करना चाहती है। जेपी नड्डा जो बयान दिए थे पटना के बापू सभागार में कि क्षेत्रीय दलों को हम खा जाएंगे, मतलब खत्म कर देंगे, उस रणनीति पर बीजेपी आज भी काम कर रही है। पिछले तीन दिनों से लगातार चिराग पासवान जो हैं वो संपर्क में हैं महागठबंधन के, और चिराग पासवान ने पहले कई बार लालू यादव से संपर्क की बात उन्होंने एक्सेप्ट भी किया है कि NDA में एक बड़ी टूट होगी और इसका बड़ा खामियाजा NDA को भुगतना पड़ेगा। क्योंकि हम जिस समीकरण की बात बार बार करते हैं, चर्चा करते हैं कि M plus Y equal to thirty one percent, उसमें आप उन्नीस परसेंट दलित जोड़ दीजिए, उन्नीस परसेंट छोड़िए, चिराग के साथ आप दस परसेंट दलित जोड़ दीजिए। तो बार बार जो सर्वे है, जितने भी एग्जिट पोल आए, चाहे सी वोटर्स का हो, टाइम्स नाउ का हो, एनबीटी का हो, नवभारत टाइम्स किसी का हो, सभी जगह क्यों बोला जा रहा है कि आठ से दस सीटों पर महागठबंधन इस बार जीतेगी, मतलब दो हज़ार उन्नीस रिपीट नहीं होने जा रहा है। अगर हाजीपुर Loksabha सीट पर कॉम्प्रोमाइज कर लिए बीजेपी से चिराग पासवान भक्ति भाव में डूबकर, तो अगले पांच सालों में ये धरातल पर दिखेंगे, बिहार की राजनीति में ये कहते हैं ना कि अर्श से फर्श पर, वो हालत में आ जाएंगे।
दोस्तों, पूरे देश में राज्यसभा की सीटों का बंटवारा हुआ, जहां बिहार को छह सीटें मिली। उन छह सीटों में अगर NDA की बात करें तो NDA से भाजपा से दो प्रत्याशी और जदयू से एक प्रत्याशी के नाम की घोषणा हुई। आपको बता दें कि इन सभी चीजों के बीच चिराग की पार्टी की अगर बात करें, एलजेपी की बात करें, उनके चाचा पशुपति पारस की पार्टी की बात करें, एलजेपी आरएलजेपी की बात करें या फिर हम की बात करें, जीतन राम मांझी की पार्टी की बात करें, तो इन तीनों पार्टियों में से एक भी नाम की घोषणा नहीं हुई। अब देखने वाली बात है कि राज्यसभा के सीटों का तो बंटवारा हो गया, लेकिन Loksabha आगामी 2024 का जो Loksabha चुनाव है उसमें इन तीनों पार्टियों का क्या रोल रहेगा, इनको कितने सीटें मिलेंगी, बिहार में क्या कुछ समीकरण इन तीनों पार्टियों के लिए बनेगा। देखिए, इन तमाम विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी उदीप नारायण मौजूद हैं। क्या कुछ लगता है कि राज्यसभा की सीटों का तो बंटवारा हो गया, लेकिन Loksabha का पेंच फंस रहा है। जीतन राम मांझी उधर थोड़ा सा नाराज चल रहे हैं, चिराग पासवान भी Loksabha की सीटों को लेकर थोड़ा सा सीरियस हैं सीरियस हैं, तो क्या कुछ कहेंगे? पशुपति पारस का भी समीकरण नहीं बैठ रहा है, क्या कुछ होगा इन तमाम विषयों पर?
देखिए, सीट बंटवारे की आप बात कर रहे हैं तो राज्यसभा का जो सीट होता है वो चालीस विधायक वोट करते हैं तो एक राज्यसभा का सांसद बनता है। विधायकों की संख्या तो बीजेपी के पास है, इसमें कहीं दो राय नहीं है। अठहत्तर विधायक हैं, दो कम रहे हैं तो वो मांझी जी की पार्टी के विधायक वोट कर देंगे। बीजेपी इसमें लंबे समय से भारतीय जनता पार्टी जो है वो पशुपति कुमार पारस और जीतन राम मांझी को ये समझा रही थी, बता रही थी कि राज्यसभा के समय में आपको तवज्जो देंगे, लेकिन हुआ तो ऐसा नहीं। दो जो नए राज्यसभा सांसद बन रहे हैं ये दोनों के दोनों बीजेपी के हैं। तो अब Loksabha पर ही सबकी नजर टिकी हुई है कि Loksabha में आखिरकार सीट बंटवारा बीजेपी कैसे करेगी। देखिए, एकदम पक्के तौर पर आपको खबर बता रहे हैं कि बीजेपी Loksabha चुनाव में जनता दल यूनाइटेड को, जेडीयू को आठ सीट से अधिक नहीं देने जा रही है। आठ सीट जेडीयू को, और इसी को लेकर नीतीश कुमार और बीजेपी के बीच खींचतान शुरू भी हो चुका है। अभी जो tejashwi yadav का बयान आया कि नीतीश जी के लिए हमारे दरवाजे खुले हैं, लालू लालू यादव ने कहा, tejashwi yadav ने कहा कि हमारे लिए सम्मानित है नीतीश जी, इस तरीके का जो बयान आ रहे हैं, इसका साफ मतलब है कि नीतीश कुमार, देखिए नीतीश कुमार के बारे में एक चीज समझिए, कहीं से भी वो घर छोड़ते हैं तो एक खिड़की दरवाजा खोलकर ही रखते हैं।
लालू यादव
पिछले बार जब NDA से महागठबंधन में गए तो हरिवंश बाबू वो खिड़की थे, इस बार भी एक खिड़की नीतीश कुमार तैयार करके रखे हुए हैं। तो जेडीयू और बीजेपी के बीच भी खींचतान जो है वो शुरू हो चुका है। बीजेपी स्पष्ट तौर पे कह चुकी है कि आपकी सरकार गिरी हुई थी, हमने वो सरकार बचाया, विधायकों को तोड़कर ममोड़कर जैसे हुआ वो तो भाई वो तो, तो बहुमत साबित हो गया, लेकिन Loksabha में हम कॉम्प्रोमाइज नहीं करने जा रहे हैं। ये हुआ जेडीयू का बात। हमारा चर्चा का केंद्र है पशुपति पारस, चिराग पासवान और जीतन राम मांझी। तीन तीन सीट पर पशुपति कुमार पारस और चिराग को लड़ाएगी बीजेपी, एकदम पक्के तौर पर मान लीजिए तीन तीन सीट, और एक सीट देने जा रही है जीतन राम मांझी को, सात सीट, इससे अधिक सीट नहीं देने जा रही है। तो आप मानकर चलिए कि तीन प्लस तीन प्लस एक, यही रेशियो रहेगा। आपका सवाल अब हाजीपुर पर आएगा कि हाजीपुर में क्या होगा, तो आप हमसे आज लिखवा लीजिए, हाजीपुर Loksabha कभी भी कभी भी हाजीपुर Loksabha सीट पर चिराग नहीं लड़ेंगे, ना उनकी पार्टी लड़ेगी। ये बीजेपी का फैसला है, ये बीजेपी तय की है कि हाजीपुर का जो सीट है उस पर पशुपति कुमार पारस लड़ेंगे या उनकी पार्टी से कोई प्रत्याशी लड़ेगा। कारण इसके पीछे का हम बताते हैं। चिराग पासवान के साथ इंटैक्ट बिहार के छह प्रतिशत दुसाध वोटर हैं, इसमें कोई संशय नहीं है। साढ़े चौबीस लाख के आसपास वोट उनको जो 2020 विधानसभा में मिला, वो क्लियर मैसेज था कि चिराग पासवान के साथ बिहार के छह परसेंट पासवान कहिए, दुसाध कहिए, वो वोटर जुड़े हुए हैं। बीजेपी उस लेगेसी को खत्म करना चाहती है। जेपी नड्डा जो बयान दिए थे पटना के बापू सभागार में कि क्षेत्रीय दलों को हम खा जाएंगे, मतलब खत्म कर देंगे, उस रणनीति पर बीजेपी आज भी काम कर रही है। और चिराग पासवान अगर इस बार हाजीपुर नहीं लड़े, 2024 में अगर चिराग पासवान हाजीपुर नहीं लड़ पाए, तो आप मानकर चलिए कि फिर उनके पिता का जो लेगेसी है रामविलास पासवान का, वो लेगेसी ट्रांसफर हो जाएगा पशुपति कुमार पारस के साथ, और यही बीजेपी चाहती है। बीजेपी यही चाहती है, क्योंकि पशुपति कुमार पारस का ये अंतिम टर्म होगा चुनाव लड़ने का, उम्र के हिसाब से हम बता रहे हैं। उसके बाद बीजेपी का यही प्लान होगा। देखिए, बीजेपी डायरेक्टली चिराग के वोट को अपनी तरफ ट्रांसफर नहीं करा सकती है, बीजेपी डायरेक्टली नीतीश कुमार के वोट को अपनी तरफ ट्रांसफर नहीं करा सकती है। उसके लिए एक माध्यम चाहिए, एक मीडियम चाहिए। बीजेपी अगर आज नीतीश को साथ में ली तो इसलिए ली है कि नीतीश कुमार को फेयरवेल कर देकर अच्छे से राजनीति से विदाई करके उनके वोट बैंक को हम अपनी तरफ ट्रांसफर करें, अति पिछड़ा वोट को। और वही रणनीति चिराग के साथ बीजेपी खेल रही है। चिराग के साथ जो छह परसेंट इंटैक्ट पासवान वोटर है या जो भी उनके वोटर हैं चिराग पासवान के, उनको अगर बीजेपी अपने पाले में लेना चाहती है तो पहले चिराग पासवान को उस लेगेसी से बाहर करना है जिस लेगेसी का नाम रामविलास पासवान है।
सात सीट की आपने बात की, क्षेत्रीय पार्टियों को समाप्त करने का मुहिम मुहिम पे भी भाजपा चल रही है, जेपी नड्डा का बयान जो भी है, साठ सीट कुछ ज़्यादा अधिक नहीं होता है क्षेत्रीय पार्टियों को समाप्त करने को लेकर?
ये देखिए, बीजेपी बहुत प्रैग्मेटिक पॉलिटिक्स करती है, मतलब 10 साल 20 साल आगे का सोचकर चलती है। बीजेपी आज बिहार में क्यों लाचार पड़ रही है गठबंधन के चलते? चिराग गठबंधन में है, पारस गठबंधन में है, मांझी गठबंधन में है, कुशवाहा गठबंधन में है, नीतीश गठबंधन में है, ये बीजेपी के लिए मजबूरी है। बीजेपी चाहती है उत्तर प्रदेश के तर्ज पर बिहार में चुनाव लड़ना कि 30 सीट है, 40 सीट है तो 35 पे हम अकेले लड़े, 5 में सबको निपटा दें। लेकिन 24 में अभी वो माहौल बना नहीं है। 24 में चिराग के साथ अपने वोटर्स हैं, कुशवाहा के साथ अपने वोटर्स हैं, मांझी के साथ अपने वोटर्स हैं, नीतीश के साथ अपने वोटर्स हैं। उन वोटर्स को अगले 5 सालों में अपनी तरफ करना है बीजेपी को। उसी पॉलिटिक्स के तहत धीरे धीरे पर कतरना है, धीरे धीरे। जैसे 2019 के Loksabha चुनाव में चिराग छह पार्टी, चिराग की जो पार्टी थी तब एक पार्टी थी, छह सीटों पर चुनाव लड़ी। इस बार चिराग का पर कतर दिया गया और अब वो तीन पर आ गए। उनतीस में बीजेपी बोलेगी चिराग पासवान हो गया, अब हमारे सिंबल पर चुनाव लड़िए, नहीं तो बाहर का रास्ता देखिए। चिराग पासवान एक बहुत बड़ा थ्रेट है बीजेपी के लिए, चिराग पासवान एक बहुत बड़ा संकट है बीजेपी के लिए वोटर्स के दृष्टिकोण से, वोट बैंक के दृष्टिकोण से। शुभम, बड़ा मसला यह है कि चिराग के साथ वो वोटर जुड़े हुए और बड़ा टाइटली पैक्ड वोटर है। कैसे आरजेडी के साथ वोटर्स उनके पैक्ड वोटर है, एम वाई समीकरण। उसी तरह जो, और देखिए चिराग का इंपैक्ट सिर्फ पासवानों पर कहना भी गलत होगा। चिराग का इंपैक्ट, चिराग का जो एक पॉलिटिक्स है उसका असर सिर्फ पासवानों पर ही गलत है कहना। मैंने कई दफा अपने वीडियो में कहा भी यही बात कि 2019 के Loksabha चुनाव में हम गया घूम रहे थे, वहां पे मांझी वोट बहुत ज्यादा है, मुसहर वोट। मुसहर के जो यंगस्टर्स हैं, जो नए लड़के हैं, जो नया पौड़ है, उनके भी चिराग का बहुत क्रेज है, चिराग पासवान का। तो दलित वोटर्स पर पकड़ है चिराग की बिहार में, इसमें कोई दो राय नहीं है। वो रामविलास पासवान का लेगेसी है, उनका हायरार्की है जो उनको मिला है चिराग पासवान को, और खुद भी काम भी कर रहे हैं। तो उसको बीजेपी तोड़ना चाह रही है और उसके लिए सबसे मार्फत तरीका पशुपति कुमार पारस ही बन रहे हैं। तो इसलिए अब चिराग को तय करना है कि वो आगे की राजनीति क्या करेंगे।
हाजीपुर सीट को लेकर भी आपने बात कही, तो चाचा भतीजा में काफ़ी झगड़ा भी हो रहा है, काफ़ी बातें हो रही हैं, हमेशा कुछ नया नया बयान सामने आता है।
देखिए, हाँ।
हाजीपुर सीट को लेकर लड़ाई है, चिराग मान जाएंगे लग रहा है हाजीपुर को लेकर, क्योंकि हाजीपुर की जनता भी चिराग पासवान को लेकर भी काफ़ी खुश रहती है, उनके बारे में चर्चा होती है हाजीपुर में कि चिराग जैसा लीडर चाहिए।
पशुपति पारस से कुछ नहीं हो रहा है, तो क्या चिराग मान जाएंगे?
अगर मानेंगे चिराग पासवान हाजीपुर पर अगर चिराग कॉम्प्रोमाइज कर लिए बीजेपी के साथ, ज्यादा भक्ति में डूबे, ज्यादा हनुमान बनने का प्रयास किए, तो आप मानकर चलिए कि चिराग पासवान अगले पांच सालों में राजनीतिक तौर पर जमीन पर गिर, गिर पड़ेंगे। अगले पांच सालों में चिराग पासवान अगर हाजीपुर Loksabha सीट पर कॉम्प्रोमाइज कर लिए बीजेपी से, चिराग पासवान भक्ति भाव में डूबकर, तो अगले पांच सालों में ये धरातल पर दिखेंगे। बिहार की राजनीति में ये कहते हैं ना कि अर्श से फर्श पर, वो हालत में आ जाएंगे। और एक बात आप और गौर करिए, पशुपति कुमार पारस एक बयान बार बार देते हैं कि हम ओरिजिनल पासवान हैं। ये बात पशुपति कुमार पारस कई बार उन्होंने सार्वजनिक मंच से ये बात कहा है। चिराग पर नहीं जाते हैं, चिराग पर वो कभी नहीं जाते हैं, लेकिन अपने बारे में कहते हैं पशुपति कुमार पारस कि हम ओरिजिनल पासवान हैं, मतलब मिक्सिंग नहीं है मेरे अंदर। किसके बारे में ये बात वो कहते हैं? ये सोचने वाली बात नहीं कि किसके बारे में वो ये बात कह रहे हैं। उनका हमला भतीजे पर रहता है। और पासवान वोटर्स जिस दिन इस बात को रियलाइज कर लेंगे, और हाजीपुर में, हाजीपुर पर क्यों फोकस कर रहा हूं, क्योंकि हाजीपुर ही लेगेसी है रामविलास पासवान का। तो हाजीपुर अगर चिराग छोड़े तो पासवान वोटर्स एक बड़ा तबका होगा उस वोट बैंक में जो अगले पांच सालों में पारस की तरफ शिफ्ट कर जाएगा। पारस को ही उत्तराधिकारी मान लेगा रामविलास पासवान का, पारस को ही आ, मतलब पासवानों का नेता मान लिया जाएगा अगले पांच सालों में, अगर हाजीपुर इस बार पारस लड़कर जीत जा रहे हैं और चिराग साइड हो जा रहे हैं तो।
अच्छा, एक और खबर है कि खबरें आती हैं कि चिराग पासवान जो है tejashwi yadav से काफ़ी नज़दीक नज़दीकी उनकी बढ़ रही है और वो महागठबंधन के संपर्क में है, तो क्या चिराग जो है महागठबंधन से भी लड़ सकते हैं हाजीपुर से भी?
देखिए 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 एक बार बता रहे हैं, कंफर्म खबर है, पक्का खबर बता रहे हैं। पिछले तीन दिनों से लगातार चिराग पासवान जो हैं वो संपर्क में हैं महागठबंधन के। और चिराग पासवान ने पहले कई बार लालू यादव से संपर्क की बात उन्होंने एक्सेप्ट भी किया है, अभिभावक भी कहते हैं। Tejashwi के साथ उनके संबंध कोई बहुत खराब नहीं रहे हैं, Tejashwi के खिलाफ उन्होंने बोला भी नहीं है। चिराग अगर किसी का मुखालफत किए हैं बिहार में तो सिर्फ एक नेता का, वो नेता nitish kumar है। इसके खिलाफ आप मिलाइए, कभी भी Tejashwi के खिलाफ चिराग का बयान नहीं आता है। और अब तो धीरे धीरे पिक्चर एकदम साफ हो रहा है। चिराग पासवान 2024 का Loksabha चुनाव हाजीपुर से लड़ेंगे, महागठबंधन के तहत लड़ेंगे, अपनी पार्टी के सिंबल पर लड़ेंगे, लेकिन हाजीपुर ही लड़ेंगे चिराग पासवान महागठबंधन से। और इस बात की पुष्टि अगले कुछ ही दिनों में हमको लगता है कि इस महीने के अंत तक ये मानकर चलिए कि NDA में एक बड़ी टूट होगी और इसका बड़ा खामियाजा NDA को भुगतना पड़ेगा। क्योंकि हम जिस समीकरण की बात बार बार करते हैं, चर्चा करते हैं कि m plus y equal to thirty one percent, उसमें आप उन्नीस परसेंट दलित जोड़ दीजिए, उन्नीस परसेंट छोड़िए, चिराग के साथ आप दस परसेंट दलित जोड़ दीजिए, तो चालीस परसेंट वोट बैंक एक मुश्त महागठबंधन के साथ आएगा। और यही कारण है कि बार बार जो सर्वे है, जितने भी एग्जिट पोल आए, चाहे सी वोटर्स का हो, टाइम्स now का हो, एनबीटी का हो, नवभारत टाइम्स किसी का हो, सभी जगह क्यों बोला जा रहा है कि आठ से दस सीटों पर महागठबंधन इस बार जीतेगी, मतलब दो हज़ार उन्नीस रिपीट नहीं होने जा रहा है। दो हज़ार उन्नीस Result will not repeat in 2024, कभी वो रिपीट नहीं होने जा रहा है। यही कारण है कि जिस दिन चिराग और Tejashwi एक साथ एक मंच पर हाथ पकड़कर खड़े हो गए तो अब मान के चलिए पिछड़ा का बड़ा वोट बैंक जो है वो दोनों ले जाएंगे साथ में।
अच्छा, एक और
तो, तो संपर्क जो है वो tejashwi yadav और chirag paswan रेगुलर हैं ये लोग। और इधर तो पिछले तीन दिनों से जो खबरें आई हैं हम तक वो यही है, और बड़ा विश्वस्त सूत्र का खबर है कि लगातार संपर्क में chirag paswan और tejashwi yadav चल रहे हैं और बहुत जल्दी अब इस पर, चूंकि वहां पे मामला अब सिर्फ फंसा हुआ है सीट शेयरिंग को लेकर, Tejashwi के सामने जो चिराग अपना कंडीशन रखे हैं कि हाजीपुर चाहिए प्लस इतना सीट चाहिए, वो सीट कितना है हमको नहीं पता तो हम उस पर गेस नहीं करेंगे, लेकिन कुछ सीटों की मांग है चिराग पासवान की tejashwi yadav से, और हाजीपुर पे तो पक्के तरीके से मांग है कि हाजीपुर हम ही को लड़ाइए। पारस अगर NDA से लड़ेंगे हाजीपुर तो महागठबंधन से चिराग लड़ेंगे, ये बात चिराग रख चुके हैं Tejashwi के सामने, लालू प्रसाद यादव के सामने। तो संपर्क तो है इसमें, इसमें, इसमें कहाँ कोई संशय है, क्योंकि चिराग के सामने अब अस्तित्व का लड़ाई ना है, ये उनके आइडेंटिटी का लड़ाई है, पॉलिटिकल आइडेंटिटी का, पॉलिटिकल लेगेसी का जो उनके पिता रामविलास पासवान ने स्थापित किया था उसकी लड़ाई अब लड़ रहे हैं चिराग पासवान। इसलिए वो महागठबंधन का रुख करेंगे तो कोई बहुत ब्रेकिंग नहीं होगा, कोई बहुत बड़ा खबर नहीं होगा। और इसकी पृष्ठभूमि तो बीजेपी ही तैयार की। बीजेपी के पास जो समीकरण था पहले, नीतीश जब नहीं थे NDA में, तो उस समय जो सीट बंटवारा होता तो छह सीट बीजेपी इनको दे भी सकती थी। अब नीतीश आ गए तो अब कहां से?
अच्छा, एक और एक और चीज़ होगा, आज एक तस्वीर भी सामने आई जहाँ tejashwi yadav जो हैं राहुल गांधी के साथ हैं, उसमें गाड़ी चला रहे हैं। chirag paswan भी अगर महागठबंधन में जाते हैं तो क्या दो हज़ार चौबीस का जो चुनाव है, नया सोच, नए युवाओं की सोच और इस बेस पर लड़ा जाएगा कि युवाओं का वोट खासकर जो है बटोरा जाए। एक मंच पर अगर चिराग, Tejashwi और राहुल गांधी आ जाते हैं।
बिल्कुल, देखिए तमाम तमाम जो एग्जिट पोल एग्जिट पोल क्या बता रहे हैं बिहार के रिजल्ट को लेकर, नीतीश के आने के बाद भी बता रहा है कि दस सीट NDA हारेगा, चिराग के जाने के बाद आप कल्पना कर लीजिए क्या गठबंधन बनेगा उधर Tejashwi और चिराग का। देखिए Tejashwi और चिराग ऐसे ही बहुत भारी पड़ेंगे बिहार में NDA पर, क्योंकि nitish kumar भी बूढ़े नेता है, बीजेपी के पास भी कोई युवा चेहरा है नहीं, और इनका अपना एक वोट बैंक है जो मूव करता है, जो वोट करता है इनको, मतलब जो पैक्ड वोटर हैं, तो एक बड़ा इंपैक्ट डालेंगे चिराग पासवान बिहार की राजनीति में अगर वो Tejashwi के साथ चले जाते हैं तो। वहां बात बस बनने का देरी है, बात जिस दिन बना Tejashwi में कि हाँ इतने फलाने सीटों पर चिराग आप लड़िएगा, चिराग हाजीपुर भी अगर मांगे तो वो मिल गया उनको, और वो हाजीपुर पर तो तैयार है Tejashwi. जो खबर है कि tejashwi yadav हाजीपुर सीट पर चिराग पासवान को लेकर तैयार हैं, लेकिन जो नंबर ऑफ सीट्स है, सीटों की जो संख्या है, उस पर ही अभी बात चल रहा है, बात फंसा नहीं है, बात चल रहा है और बहुत जल्दी इसका निष्कर्ष पहुंचेगा सुबह।
चलिए, तो राज्यसभा की छह सीटों का ऐलान हुआ जिसमें चिराग की पार्टी से कोई उम्मीदवार नहीं होता है, जीतन राम मांझी के पार्टी से या फिर बात करें पशुपति पारस की पार्टी से। तो देखने वाली बात होगी आगे कि चिराग भी जो है Tejashwi के संपर्क में है, लगातार जो है खबरें भी ये चलती हैं। चिराग अपने बयान में कहते भी हैं कि हाजीपुर सीट हमारा है, पशुपति पारस भी अपने बयान में हाजीपुर सीट को लेकर दावा करते हैं। तो आने वाले दिनों में राजनीति कुछ अलग दिखाई पड़ सकती है जब तीन युवा जो हैं एक मंच पर अगर आ जाएं, tejashwi yadav, चिराग पासवान और राहुल गांधी तो हैं ही, तो ये तीन युवा जो हैं तो साफ तौर पर तस्वीर क्या आगे की राजनीति की, बिहार की राजनीति की झलकेगी, क्या कुछ कहेगी, इस पर आपकी क्या राय है, हमारे साथ जरूर साझा करें। धन्यवाद।